फिलाई शहर में एक अनौखी शादी देखने को मिली है इस शादी में बर और बधु एर बलून में बैट कर 70 फीट की हुचाई पर गए इसके बाद बहाँ उन्होंने दूसरे को वरमाला पहनाई इसके बाद पूरे शहर में इसे एक अनौखी शादी को लेकर चर्चा नजर ये पहली वार नहीं है इससे पहले भी अब देश पांडे अपनी बड़ी बेटी की शादी में इसी तरह बरमाला की रश्रम को अदा करवा चुके हैं एर बलून इतना विशाल था कि उनके लिए एक काफी बड़े ग्राउंड की जरूरत थी इसको देखते हुए पांडे परिवार ने सेक्टर साथ का पूरे दशेरा मैदान में शादी का आयजन तेह किया शुक्रबार देर रात 11 वजे करीब एर बलून दूलह दुलहन को लेकर आसमान में उड़ा इसके बाद 70 फीट के उचाई पर दोनों ने एक दूसरे को वरमाला पहनाई और साथ में जीने मरने का हुआदा किया एर बलून उड़ाने वाले एक्सपर्ट रोहितास ने बताया है कि वो लोग वीकानेर से आई थे वो पहली बार बहलाई एर बलून लेकर आये थे पाइलिट की देख रेक में बलून फ्लाइ करता है इसे रसी से बांद कर कंट्रोल किया जाता है इस आग जला कर बलून को गर्म हवा के जरिये हवा में उड़ाया जाता है इसमें एक बार में साथ लोगों की जगह होती है यकिनए जैपुर के दूलह दुलहन के लिए भी ये शादी एक यादगार शादी बनके रहेगी कर दो नाम रभी ती वारी है इस दूरू गया निदर में रहती है जो मेरी ये प्रित्ती पांड़े सोरी जो सपेला में रहती है इसमें कुछ नहीं नाई संतिय मिनू था जो हाड़ गरें बनून था उसमें ने वरमाना एक जुसरी को दाने तो कैसा एसास लग रहा है इसास अच्छा है कुछ नहीं देखने को भी नहीं है सहर के लिए भी और अमारे लिए भी नहीं है कि 29 जन्वरी को हमने किया था और संबोदे पूरे 37 करण में पहरा था और आज 25 से नॉम्बर को ये पूरे 37 करण में दूसरा है कि बिट्र हम लोग परी मानते हैं तो हमारा धनम भी होता है कि हम परिकर विवा वरमाला आकास और जमीन के बीच में करें यह हमारी क्षा हमने किया और पांडे परिवार क्यूर्ट से हमने आपने आईवे मेहमानों को एक हजार एक पोजों के विच्छा के दिश्टे को उस